आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए ऑप्शंस को देखकर बताना है कि इनमें से कौन से फेज के बाद अगर cytokinesis नहीं हो पाती है, cytokinesis का फेलियर हो जाता है, तो Polyploidy की कंडीशन क्रिएट होगी। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं Polyploidy होती क्या है। अगर हम हायर ऑर्गेनिजम्स की बात करें, चाहे प्लांट्स हो या एनिमल्स, तो उनकी बॉडी के जो नॉर्मल सेल्स हैं, वेजिटेटिव सेल्स हैं, इन सोमैटिक सेल्स में ज़्यादातर हमको डिप्लॉइड कंडीशन मिलेगी। डिप्लॉइड से हमारा क्या मतलब है? क्रोमोसोम नंबर जो है वो टू एन होगा, यानी हर क्रोमोसोम की दो दो कॉपी होंगी, क्रोमोसोम के दो कंप्लीट सेट्स होंगे ऐसे सेल के अंदर। तो नॉर्मली तो सोमैटिक सेल में यही होना चाहिए, लेकिन कभी-कभी अगर हमें दो से ज़्यादा या तीन से ज़्यादा कॉपीज मिल रही है, मल्टीपल सेट्स मिल रहे हैं अगर हमें क्रोमोसोम के, तो ऐसी कंडीशन को Polyploidy हम कहते हैं। अब इस तरह की कंडीशन कब हो सकती है ये तो हम जानते ही हैं कि हर एक लिविंग सेल कुछ सीक्वेंशियल इवेंट्स के थ्रू गुजरता रहता है, जिसको हम सेल साइकिल कहते हैं। और सेल साइकिल के दो हिस्से होते हैं, एक होता है इंटरफेज, जहां पर सेल डिवाइड नहीं कर रहा है, डिवीजन की तैयारी कर रहा है, और दूसरा होता है सेल डिवीजन का फेज, जहां पर हकीकत में सेल डिवाइड कर रहा होता है। तो अब सेल डिवीजन के भी दो हिस्से होते हैं। हम जानते हैं कि अगर एक सेल को डिवाइड होके कई डॉटर सेल्स बनाने हैं तो अपना जो भी जेनेटिक मटेरियल है, अपना जो भी डीएनए है, ये बराबर बराबर इनमें बांटना होगा, प्रॉपरली इसकी सेग्रीगेशन होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो सेल डिवीजन में न्यूक्लियस डिवाइड होगा, इसको हम कहते हैं कैरियोकाइनेसिस। जब सपोज माइटोसिस हो रही है तो जब एक न्यूक्लियस के सेग्रीगेशन होके सेपरेट होके दो न्यूक्लियस बन गए, उसको कैरियोकाइनेसिस कहते हैं। और एक बार कैरियोकाइनेसिस कंप्लीट हो जाती है तो इसके बाद में पूरा का पूरा सेल डिवाइड होके दो डॉटर सेल्स बना देता है, जिसको हम cytokinesis कहते हैं। लेकिन कैरियोकाइनेसिस बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। हम जानते हैं कि जेनेटिक मटेरियल जो होता है वो डीएनए के फॉर्म में होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, जो कि फर्दर दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स से जुड़ा हुआ, दोनों चेन्स के आपस में जुड़ने से बना हुआ एक डबल हेलिक्स मॉडल में होता है। और इन्हें अगर हमें प्रॉपरली डिवाइड करना है तो ऑब्वियसली बहुत एक्यूरेसी की ज़रूरत है। तो यहाँ पर डीएनए हम देखते हैं कि सेल डिवीजन के दौरान जो वो इंटरफेज में क्रोमैटिन के फॉर्म में रहता है, एक्सटेंसिव न्यूक्लियोप्रोटीन फाइबर्स के फॉर्म में, उससे हटके वो क्रोमोसोम्स के फॉर्म में आ जाता है, कंडेंस होके वो डिस्टिंक्ट क्रोमोसोम्स बना देता है। तो ये कैरियोकाइनेसिस की अलग-अलग स्टेजेस होते हैं यहाँ पर जो हमें दे रखे हैं। सबसे पहला होता है प्रोफेज, जब सेल जो है कैरियोकाइनेसिस की तैयारी शुरू करता है, न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन है वो ब्रेक डाउन हो जाती है, पूरी तरह से क्रोमेटिन जो है कंडेंस होकर क्रोमोसोम्स बना चुका होता है, स्पिंडल फाइबर्स की असेंबली शुरू हो जाती है। इसके बाद मेटाफेज ऐसी स्टेज है जहाँ सारे के सारे जो क्रोमोसोम्स हैं ये सेल की इक्वेटोरियल प्लेट पे या बीच की तरफ जाके इकट्ठे हो जाते हैं, असेंबल हो जाते हैं। नेक्स्ट स्टेज हमारे पास एनाफेज की आती है और इस समय पर क्रोमोसोम्स के बिहेवियर को और स्ट्रक्चर को हम स्टडी कर सकते हैं आराम से। इसके बाद एनाफेज की जो स्टेज है, यहाँ स्पिंडल फाइबर्स सेंट्रोमेयर से जुड़ चुके होते हैं और ऑपोजिट पोल्स की तरफ ये क्रोमेटिड्स को खींचने लगता है। और फाइनली टीलोफेज एक टर्मिनल स्टेज है कैरियोकाइनेसिस का, जिसके बाद इस स्टेज पर जो डॉटर सेल्स के न्यूक्लियस बनेंगे आगे जाके, वो जेनेटिक मटेरियल के मासेस ऑपोजिट पोल्स पे पहुँच चुके हैं, यानी माइग्रेशन हो चुकी है और अब नई न्यूक्लियर वॉल बनना शुरू होगी, जिसके बाद cytokinesis हो जाएगी, पूरा का पूरा सेल डिवाइड हो जाएगा। लेकिन सपोज अगर इस तरीके से दो डॉटर न्यूक्लियस तो एक दूसरे से बन जाते हैं अलग-अलग होके, क्योंकि सेल जब डिवीजन की तैयारी कर रहा था, जब इंटरफेज में था, तो उस समय भी एक एस फेज आता है और इस एस फेज के दौरान डीएनए की रेप्लिकेशन होती है और डीएनए का जो अमाउंट होता है वो डबल हो जाता है। तो सेल ने डिवीजन की पूरी तैयारी कर ली, डीएनए का डबल अमाउंट प्रोड्यूस कर लिया रेप्लिकेशन करके, इसके बाद में कैरियोकाइनेसिस भी हो गई। तो अब यहाँ पर दो न्यूक्लियस के बराबर जेनेटिक मटेरियल मौजूद है, लेकिन किसी वजह से ये कैरियोकाइनेसिस की सारी स्टेजेस पूरी होने के बाद cytokinesis ना हो पाए। दो न्यूक्लियस का जेनेटिक मटेरियल है जो आगे जाके दो डॉटर न्यूक्लियस बना सकता है सेपरेट, लेकिन ये दो सेल्स एक दूसरे से अलग ना हो, तो ऐसे में क्या होगा, ये जो डबल अमाउंट डीएनए का यहाँ पर बना था एस फेज के अंदर, ये एक ही सेल में रह जाएगा और ये डीएनए का डबल अमाउंट अगर एक सिंगल सेल के अंदर मौजूद रहता है तो यहाँ पर Polyploidy की कंडीशन क्रिएट हो जाएगी, क्योंकि डिप्लॉइड जो है दो सेट्स क्रोमोसोम्स के हमें उसके लिए चाहिए थे एक नॉर्मल सेल के अंदर, तो सोमैटिक सेल में, लेकिन यहाँ पर सेल ने अपना डीएनए तो डबल कर लिया मगर फिर सेल डिवाइड नहीं हो पाया, cytokinesis नहीं हो पाई, तो ऐसे में एक ही सेल में वो सारा जेनेटिक मटेरियल का कंटेंट रह जाएगा और Polyploidy की कंडीशन क्रिएट हो जाएगी। तो cytokinesis किसके बाद होती है, इनमें से अगर हम देखें सबसे पहले प्रोफेज आता है, मेटाफेज आता है, फिर एनाफेज, लास्ट में टीलोफेज। तो टीलोफेज टर्मिनल स्टेज है क्योंकि कैरियोकाइनेसिस की, तो इसी के थोड़ी देर बाद cytokinesis होनी चाहिए, लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो ये सेल पॉलीप्लॉइड बन जाएगा। तो यहाँ पे क्या सही आंसर करेंगे, ऑप्शन डी, टीलोफेज के बाद में cytokinesis होती है। टीलोफेज कैरियोकाइनेसिस का लास्ट फेज है, इसीलिए ये हमारा यहाँ पे सही आंसर है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।